दोस्तों इस वीडियो में हम लोग 2015 का जीके के क्वेश्चंस पढ़ेंगे जो कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आए हुए हैं। ये वीडियो देखने के बाद आपको ये आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप्स के क्वेश्चंस आते हैं और क्या-क्या एरिया में आपको तैयारी करनी है, क्योंकि आपको सागर जो है जीके बड़ा सागर है, बहुत बड़ा सागर है, इसमें से आपको कुछ चुनिंदा चीज़ें पढ़नी है। तो कौन सा चुनिंदा चीज़ें जो आपको पढ़नी है वो पता चलेगा पिछले साल के क्वेश्चंस पेपर से। तो पिछले साल के क्वेश्चंस पेपर सॉल्व करते हैं। पेन उठा लीजिए, पेपर उठा लीजिए, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा, उसको नोट करना है, उसको गूगल या यूट्यूब पे सर्च करके नोट्स बनानी है। और एग्जाम से पहले आपका हैंड राइटिंग का नोट्स ना रामबाण की तरह काम करता है, बहुत ही जबरदस्त साबित होता है आपकी तैयारी के लिए। और सभी यही बड़े से बड़े ट्यूटर, टीचर, ट्रेनर सब बताते हैं, अपने हैंड राइटिंग या नोट्स बनाते हैं तो आपके दिमाग में एक मैपिंग हो जाती है। वो मैपिंग एग्जाम से 10 दिन पहले, 2 दिन पहले, 1 दिन पहले बहुत ही अच्छा कारगर साबित होता है। तो चलिए 2015 के क्वेश्चंस पेपर पढ़ते हैं और आसानी से आसानी से कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या ज़रूरी है वो चीज़ें मैं आपको बताता हूं और एक आइडिया भी लग जाएगा और क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा। 2015 क्वेश्चन देखिए, the Man Booker Prize this year has been won by. 2015 question है, तो 2014 में जो प्राइज आए हुए हैं, प्राइज जिसको जिसको मिला है 2014 में, वो क्वेश्चन 2015 में आए हैं। तो आपको इस साल भी वही क्वेश्चंस आएंगे जो पिछले साल में किसको क्या-क्या प्राइज मिला है और किस कैटेगरी में मिला है, इसके बारे में नोट्स बनाना बहुत ही जरूरी है। तो देखिए क्वेश्चन फर्स्ट का, the Man Booker Prize this year has been won by. Man Booker Prize किसको मिला था? तो क्वेश्चन पहला का जो आंसर है ए है, रिचर्ड फ्लैंगेन। फ्लैंगेन फ्लैंगेन रिचार्ड फ्लैंगेन को मिला था मैन बुकर प्राइज दिस साल, यानी लास्ट ईयर। ठीक है, ये 2015 के क्वेश्चंस है, तो समझ लीजिए 2014 में ये प्राइज मिला था। अब अशरफ गनी इज, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन, अशरफ ग-, Ashraf Ghani is the, Ashraf Ghani कौन है? Prime minister of Tunisia, president of Afghanistan, secretary general of UNO, famous poet of Pakistan. तो क्वेश्चन दूसरा का आंसर है बी, प्रेसिडेंट ऑफ अफगानिस्तान। अब समझ लीजिए कि इस साल तो बड़ा ही गनी के बारे में चर्चाएं हुई, गनी भाग गए थे, बनी तो बनी नहीं तो अब्दुल गनी पैसा लेके भागो, अपने भाई को यहाँ प्राइम मिनिस्टर या तालिबानी को मिला के खुद भाग गए और भाई को भी बड़े स्टार बना गए। तो आप समझिए लुटेरे को सरकार थी और लूट के भाग गए, कंट्रोल नहीं कर सकते हैं अपने देश को तो क्या ही कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी को यूज़ नहीं करेंगे, साइंस को नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा। तो सर सैयद अहमद खान साहब का जो लिटरेसी सर्किल बनाए थे उनमें यही तो था, क्या करते थे, इंग्लिश का जो साइंस है उसको उर्दू में और हिंदी में चेंज करते थे, कन्वर्ट करते थे, ट्रांसलेट करते थे, जिससे क्या हो गया कि मदरसा वाले बच्चे भी साइंस पढ़ सके। तो साइंस से भागना इसके मतलब अपने कम्युनिटी को बर्बाद करने के बराबर है। तो साइंस बहुत ज़रूरी है और साइंस पढ़ने ही आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जाएंगे या बीएचयू या जामिया में जा रहे हैं। तो देखिए अशरफ गनी जो अफगानिस्तान के राष्ट्रपति थे अभी भाग चुके हैं। तो रिसेंट ईयर में जो कोई प्राइम मिनिस्टर फेमस रहता है तो उसके बारे में पढ़ना ज़रूरी है कि अशरफ गनी के बारे में इस साल भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन तीन देखते हैं। If the president of India has to resign, he has to address his resignation letter to. अगर भारत के राष्ट्रपति रिजाइन करना चाहता है तो किसको रेजिग्नेशन लेटर देगा? प्राइम मिनिस्टर को, स्पीकर को, वाइस प्रेसिडेंट को या चीफ जस्टिस को? तो क्वेश्चन तीन का आंसर है चीफ जस्टिस को। ठीक है, जो भी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं यानी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस होते हैं, होते हैं मतलब जो हैं एक ही होते हैं, उनको अपना रिजाइन लेटर सबमिट करेगा कौन? राष्ट्रपति, अगर रिजाइन करना चाहता है तो। ये बेसिक क्वेश्चंस है, ये करंट अफेयर का नहीं है, ये बेसिक क्वेश्चंस पता होना चाहिए सबको। देखे तो इस बेसिक क्वेश्चंस को भी आप नोट कीजिएगा, अशरफ गनी के बारे में जानिएगा। और ये लास्ट ईयर के जो प्राइज मिलते हैं 26 जनवरी, 15 अगस्त या ओलंपिक में, तो किसको किसको क्या क्या मिला है, किस कैटेगरी में मिला है। चौथा क्वेश्चन देखिए, who among the following is known as a blade runner? Blade runner किसको बोला जाता है? तो क्वेश्चन चार का जो आंसर है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह को ब्लेड रनर बोला जाता है। ये भी क्या है, बेसिक क्वेश्चन है जो कि सदाबहार क्वेश्चन है, कभी भी पूछ लिए जाते हैं, इसका करंट अफेयर से कोई लेना देना नहीं है। तो मिल्खा सिंह जो कि रनर है, भाग मिल्खा भाग फिल्म आपने देखा होगा, फरहान अख्तर जिसमें एक्टर हैं, तो उन्होंने आप, उन्होंने बहुत अच्छा उसमें एक्टिंग भी किया है, बहुत अच्छी फिल्म भी है, बहुत इंस्पायरिंग फिल्म है, मैंने देखा है दिल्ली में, बहुत इंस्पायरिंग मूवी है। तो आप लोग भी मिल, भाग मिल्खा भाग देखिएगा और इनको बोला जाता है ब्लेड रनर। ठीक है, क्वेश्चन चार। क्वेश्चन पांच पे आते हैं कि thirty eight parallel is the boundary line between, अड़तीसवां जो पैरेलल लाइन है वो लाइन किसके किसके बीच में है? तो क्वेश्चन पांच का जो आंसर है वो है D, North and South Korea में हमेशा लड़ाई रहता है, जैसे हिंदुस्तान पाकिस्तान में रहता है, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में रहता है, उसी तरह नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में लड़ाई रहता है। बेवकूफ़ लोग हैं जो आपस में एक दूसरे से लड़ते हैं। यूरोप का देश देखिए जो आपस में बहुत मेल मोहब्बत करते हैं। बाइक उठाइए बीस देशों में घूम लीजिए, इटली में बाइक उठाइए और आप फिनलैंड घूम के चले आइए। तो यूरोपियन यूनियन इतने अच्छे देश हैं यूरोप में जो सबसे खुशी वाले देश है, सबसे हैप्पीनेस, वहाँ कोई बवाल ज़्यादातर नहीं रहता है। बाकी जितने गरीब देश जो धर्म में घुसे हुए हैं उसमें हमेशा बवाल रहता है, वो सबसे वर्स्ट कंट्री माने जाते हैं। गल्फ कंट्री एग्जाम्पल है, सबसे वर्स्ट कंट्री है, हमेशा उसमें कोई आईएसआई मिलिटेंट्स है, कोई हमास है, कोई जैश ए मोहम्मद है, आ, कोई तालिबानी है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, पता नहीं कितने तेरे हैं और हमेशा मार काट करते रहते हैं। इससे क्या अपने धर्म को भी नाश करते हैं और जान तो लेते ही हैं भाई, बच्चों को भी, औरतों को, बेगुनाह को कितने जान लेते हैं। चलिए बहरहाल वो पॉलिटिक्स की बात है। क्वेश्चन छः पे आते हैं। M I five is a secret agency of. अब एम आई फाइव है सीक्रेट एजेंसी किस देश का है? तो क्वेश्चन छः का जो आंसर है वो है सी, यूके, यूनाइटेड किंगडम की सीक्रेट एजेंसी है एम आई फाइव। इंडिया का है कौन? Raw, research and analysis wing, और पाकिस्तान का I S I, inter state intelligence. तो पाकिस्तान का I S I है और हिंदुस्तान का रॉ है। उसी तरह एम आई फाइव जो सीक्रेट एजेंसी है यूके की है, जो कि खुफिया तरीके से काम करती है। सातवां क्वेश्चन देखिए, ये भी बेसिक क्वेश्चन था, ये भी बेसिक क्वेश्चन था और मिल्खा सिंह वाला बेसिक क्वेश्चन था, करंट अफेयर नहीं था। Who is the chief economic adviser of prime minister? अभी देखिए उस साल जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर है, इकोनॉमिक्स पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फाइनेंस पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो chief economic adviser of the prime minister 2015 के लिए, ठीक है, 2015, क्योंकि 2000 ये देखिए क्वेश्चन जो है ये 2015 का है, तो 2015 में कौन ये थे? तो क्वेश्चन सात का जो आंसर है वो है ए, अरविंद सुब्रमण्यम। अरविंद सुब्रमण्यम क्या थे? Chief economic adviser of the prime minister. ठीक है, अब आठवां देखते हैं। आठवां क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following is the world's highest dam. दुनिया का सबसे बड़ा डैम कौन सा है, बांध कौन सा सबसे ऊंची बांध है पूरी दुनिया में? तो क्वेश्चन आठ का जो आंसर है वो है ए, न्यूरेक डैम। तो ये भी बेसिक क्वेश्चन था, ये भी करंट अफेयर नहीं है कि जो पिछले साल हुआ है। अब जो वर्ल्ड का हाईएस्ट डैम है तो हाईएस्ट तो रहेगा ही, तो बेसिक नॉलेज है। ठीक है, क्वेश्चन नौ देखिए, how many countries participated in the first modern Olympics in 1896? कितने देश फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट 1896 में किया थे? ठीक है, क्वेश्चन नौ आपको क्लियर हो गया कितने देश ने पार्टिसिपेट किया था मॉडर्न ओलंपिक्स में। तो क्वेश्चन नौ का जो आंसर है वो है सी। ठीक है, तेरह देश अठारह सौ छियानवे में मॉडर्न ओलंपिक्स में पहली बार पार्टिसिपेट किए थे। कितने थे? तेरह देश। और आजकल कितने देश हैं आप लोग देख सकते हैं। Which of the these which of these is not a desert? कौन सा इसमें रेगिस्तान नहीं है? राजस्थान नहीं, रेगिस्तान। स्टीपे, सहारा, पटगोनिया, कोलाहारी।
क्वेश्चन 10 का आंसर है ए, स्टीपे। स्टीपे जो है वो डिजर्ट नहीं है, रेगिस्तान नहीं है, वो जैसे हम लोगों को उपजाऊ ज़मीन है उस टाइप से स्टीपे, बाकी सब रेगिस्तान है। तो आप बेसिक क्वेश्चंस 2015 में देखेंगे तो करंट अफेयर में से कम आए, बेसिक क्वेश्चंस ज़्यादा आए हैं, लेकिन कुछ ना कुछ करंट अफेयर से क्वेश्चंस पूछे लिए जाते हैं जो चीज़ें पिछले साल बहुत ज़्यादा फेमस होता है। बुक के बारे में एएमयू में पूछा ही जाता है और बुक के अलावा जो प्राइजेज होते हैं वो भी पूछ लिए जाते हैं। तो अगले वीडियो में हम लोग 2014 के नीचे के क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे और पता करेंगे किस किस एरिया से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या क्या एरिया पढ़ना है, किस एरिया से क्वेश्चन आया हुआ है और क्या क्या हमें अच्छे से तैयारी करना है, क्योंकि समुद्र का अथाह है जीके। जीके बहुत बड़ा है, इसको छान छान के पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो हमारा साइंस और मैथ कमज़ोर हो जाएगा। तो इसीलिए हम लोग वही पढ़ेंगे जो क्वेश्चंस आते हैं, वो नहीं पढ़ेंगे जो क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो अगली वीडियो जरूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो आपको पता ही है क्या करना है। और अगर आप चाहते हैं कि हम वैल्यूएबल काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, शेयर भी फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय भारत।